Hello everyone, welcome my YouTube channel. दोस्तों 11 मार्च को C double A citizen amendment act यानी नागरिकता संशोधन अधिनियम 2019 को लागू कर दिया गया है। जैसे ही ये लागू हुआ कई जगह पर विरोध प्रदर्शन देखने को मिला है। आपको बता दूं असम के अंदर विरोध स्टार्ट हो चुका है और इसे लेकर जो तमिलनाडु के मुख्यमंत्री हैं एम के स्टालिन, उन्होंने भी पूरी तरीके से क्लियर कर दिया है कि तमिलनाडु के राज्य के अंदर ये सी डबल ए हम लागू नहीं करेंगे। तो जिस तरीके से ये विरोध प्रदर्शन हो रहा है तो बहुत सारे लोगों को इसमें लेकर कन्फ्यूज़न है, खासकर मुस्लिम लोगों को। तो जो गृह मंत्रालय है उसकी ओर से इसे लेकर एडवाइजरी ये कह सकते हैं पूरी तरीके से क्लियरिफिकेशन जारी किया गया। उन्होंने बताया है कि किसकी इसमें नागरिकता जाने वाली है, मुस्लिम को डरना चाहिए नहीं डरना चाहिए, जो अवैध प्रवासी मुस्लिम लोग हैं उन्हें क्या इस देश से भगाया जाएगा या किस तरीके की, ये सारी बातें उन्होंने पूरी तरीके से इसमें क्लियर कर दिया है। तो इस वीडियो में मैं उन्हीं के पॉइंट डिस्कस करने जा रहा हूं जो उन्होंने ये गाइडलाइन जिस तरीके की जारी की है। उन्होंने बताया क्या है मुस्लिम के बारे में। अगर मुस्लिम मान लो पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान के मुस्लिम नागरिकता भारत के अंदर लेना चाह रहे हैं तो उन्हें किस प्रोसेस से गुजरना होगा, ये सारा मैं आपको बताऊँगा। फिलहाल ये जो सी डबल ए है तो इसमें जो आपको पता ही है, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, बांग्लादेश के जो मुस्लिम को छोड़कर जो और माइनॉरिटी हैं तो उन्हें अगर भारत के अंदर वो रहना चाह रहे हैं, भारत की नागरिकता लेना चाह रहे हैं, तो उन्हें बिना किसी दस्तावेज के भारत की नागरिकता दे दी जाएगी इस बिल के अंदर। ये सारा मामला होने वाला है। अब इसे लेकर बहुत सारे लोगों को कन्फ्यूजन है, खासकर मुस्लिम लोगों को। तो इसे लेकर जो गृह मंत्रालय ने एडवाइजरी जारी की है तो उन्होंने इसमें बता बता दिया है। आगे इन्होंने ये भी लिखा है, जैसे कि आप सकते हैं इस रिपोर्ट में दे रखा है, no Indian citizen would be asked to produce any document to prove citizen after citizen amendment act 2019। यानी किसी भी इंडियन को जो भारतीय लोग हैं किसी को किसी भी तरह का डॉक्यूमेंट दिखाने की ज़रूरत नहीं है। बहुत सारे लोग इसे एनआरसी से जोड़कर देख रहे हैं, इसलिए जो होम अफेयर की ओर से ये जानकारी दी गई है किसी भी तरीके का कोई डॉक्यूमेंट दिखाने की इसमें ज़रूरत नहीं है। कि बहुत सारे लोगों में, खासकर मुस्लिम लोगों को इस चीज़ को डर है कि ये जो सी डबल ए लागू हुआ है तो इसमें मुस्लिम लोगों को अपने डॉक्यूमेंट दिखाना होंगे और नहीं दिखाने पर वो इस देश से बाहर हो जाएंगे। ये सारा कुछ भ्रम फैला हुआ है। तो गृह मंत्रालय ने इस चीज़ को कहा है। अब उन्होंने क्या क्या पॉइंट रखे मैं आपको पॉइंट बाई पॉइंट बता दूं। सबसे पहले जो पॉइंट है उनके, सबसे पहला है कि भारत में रहने वाले मुसलमानों के लिए इस अधिनियम के, के निहितार्थ हैं। दूसरा है क्या बांग्लादेश, अफगानिस्तान, पाकिस्तान में अवैध मुस्लिम प्रवासियों को वापस भेजने का कोई प्रावधान या समझौता है। नेक्स्ट है अवैध प्रवासी कौन है, इस कानून का इस्लाम की छवि पर क्या प्रभाव पड़ेगा, क्या मुसलमानों के लिए भारतीय नागरिकता प्राप्त करने के पर कोई रोक है। तो ये सारे पॉइंट उन्होंने अपनी एडवाइजरी में जारी किए। तो अब हम पहले पॉइंट की बात करें तो सबसे पहला पॉइंट उन्होंने लिखा बताया है भारत में रहने वाले मुसलमानों के लिए इस अधिनियम क्या क्या निहितार्थ निहितार्थ है। तो जैसा कि आप सबको पता है ये ज़्यादातर जो मतलब बना ये तीन देशों के लिए बना है, जिसमें बांग्लादेश, अफगानिस्तान और पाकिस्तान, ये तीन देशों में मुस्लिम लोगों के अलावा, यानी मुस्लिम के अलावा जितने भी जो माइनॉरिटी रह रहे हैं, हिंदू हैं, बौद्ध हैं, सिख हैं, जो भी रह रहे हैं, उन्हें प्रताड़ित किया जा रहा है। तो वो भारत के अंदर इस बिल के तहत क्या रख सकते हैं, भारत की नागरिकता ले सकते हैं बिना किसी डॉक्यूमेंट्स को दिखाकर। अब बात आती है क्या मुसलमान को इससे डरने की ज़रूरत नहीं है? तो बहुत सारे लोगों को ने, मतलब गृह मंत्रालय के अकॉर्डिंग बहुत सारे लोगों ने ये इस तरीके का कन्फ्यूज़न पैदा कर दिया है कि इन के आने से मुसलमानों को दोम दर्जे का यानी सेकंड सिटीज़न कहलाएगा। तो ऐसा कुछ नहीं है। मुसलमानों को जो जिस तरीके की सुविधाएं मिल रही हैं, जो कह सकते हैं जो हिंदू लोगों के लिए हैं, तो वो उनकी बरकरार रहेंगी। यानी ये बताया ये गया 18 करोड़ करोड़ जो मुस्लिम हैं इंडिया के अंदर, उन्हें डरने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। ऐसा गृह मंत्रालय की ओर से बयान जारी किया गया है कि जो मुस्लिम लोग हैं उन्हें जिस तरीके की सुविधाएं मिल रही हैं उन्हें पूरी तरीके से सुविधाएं मिलती रहेंगी, चाहे वोट देने का अधिकार हो या फिर किसी भी तरह के वोट देने का है, सरकारी जॉब का है, जितनी भी जो अधिकार उनके हैं वो सारे अधिकार उनके बरकरार रहेंगे। तो उन्हें इसमें डरने की ज़रूरत नहीं है। बल्कि बांग्लादेश, अफगानिस्तान, पाकिस्तान के जो गैर मुस्लिम लोग अगर यहाँ आएंगे तो बस उन्हें नागरिकता दी जाएगी, मुसलमान लोगों को इसमें डरने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। तो ये सारी चीज़ उन्होंने पूरी तरीके से क्लियर कर दी है। अगला पॉइंट है, क्या बांग्लादेश, अफगानिस्तान और पाकिस्तान में अवैध मुस्लिम प्रवासियों को वापस भेजने का कोई प्रावधान या समझौता है? सबसे बड़ी एक ये कंफ्यूजन ही है, सबसे बड़ा कंफ्यूजन मान सकते हैं कि जो C A double C double A है, तो इसे इस बात से भी जोड़ा जा रहा है कि जितने जैसे मान लो अफगानिस्तान है, पाकिस्तान है और बांग्लादेश के कुछ लोग अब गलत तरीके से भारत के अंदर रह रहे हैं, मुस्लिम की बात हो रही है, क्या उन मुस्लिम को भगाया जाएगा इस बिल में? तो इस बिल में ऐसा किसी भी तरह का समझौता नहीं किया गया। आप अगर गृह मंत्रालय की गाइडलाइंस पढ़ेंगे तो उन्होंने पूरी तरीके से इस चीज़ को क्लियर किया है कि मुस्लिम को भगाने का इसमें कोई भी नहीं है, यानी जो गलत तरीके से भी मुस्लिम इंडिया के अंदर रह रहे हैं तो उन्हें भगाने का इस बिल के तहत कोई नहीं है। चाहे आगे को बिल आ सकता है, ऐसा मैं नहीं कह रहा हूँ, लेकिन उन्होंने जो इस बात को क्लियर कहा है, इस बिल के अंदर किसी भी तरीके का ऐसा कोई समझौता नहीं हुआ है। मान लो दिल्ली है या और कोई राज्य है जहां पर गैर मुस्लिम लोग मुस्लिम लोग प्रवासी भारत और दूसरे देशों के यानी पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान के रह रहे हैं, तो उन्हें भगाने की भगाया नहीं जाएगा इस बिल के तहत। तो इस चीज़ को पूरी तरीके से क्लियर कर दिया, उन्हें भी इस बिल के तहत डरने की ज़रूरत नहीं है। ये गृह मंत्रालय की बात बता रहा हूँ। अब इसमें हो सकता है जो पॉलिटिकल पार्टी है कुछ अलग तरीके से समझाने की कोशिश करें, लेकिन जो मैंने गृह मंत्रालय के अकॉर्डिंग आपको समझा है वही आपको बता रहा हूँ। तो ये भी आपका पॉइंट क्लियर हो गया होगा। अगला पॉइंट है अवैध प्रवासी कौन है। तो जो गृह मंत्रालय की ओर से बताया गया अवैध प्रवासी कौन है, तो जो CAA यानी सिटीजन अमेंडमेंट 1955, इसके तहत बताया गया है जो बिना किसी दस्तावेज के, बिना किसी कागज के अब, अब बुरी तरीके से या अवैध तरीके से भारत के अंदर रह रहे हैं, वो क्या कहला रहे हैं, अवैध प्रवासी कहला कहला रहे हैं। चाहे वो बांग्ला पाकिस्तान के हों, बांग्लादेश के हों, अफगानिस्तान के, किसी भी देश के हों, वो जो गलत तरीके से बिना दस्तावेज के, बिना पासपोर्ट के या बिना किसी नागरिकता लिए भारत के अंदर रह रहे हैं, तो वो सब अवैध प्रवासी कहलाएंगे।
ये पॉइंट भी आपका क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट है, इस कानून से इस्लाम की छवि पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो जो होम जो गृह मंत्रालय है, उन्होंने अपनी इस बात को पूरी तरीके से क्लियर किया है कि इससे इस्लाम की जो छवि है, इस्लाम का जो पूरी दुनिया में जो जिस तरीके की बात है कि इस्लाम को ज़्यादातर लोग गलत तरीके से जोड़कर देखते हैं, तो इससे उसकी छवि पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो उन्होंने बताया है कि बांग्लादेश, अफगानिस्तान और पाकिस्तान में जितने भी जो माइनॉरिटी लोग हैं, जो मुस्लिम मुस्लिम को छोड़कर जो मतलब मुस्लिम तो वहाँ मेजोरिटी रूप में है, तो वो क्या कर रहे हैं, बहुत सारे लोगों, माइनॉरिटी लोगों को प्रताड़ित कर रहे हैं, बुरी तरीके से उनके संग हिंसा कर रहे हैं और यौन उत्पीड़न या बुरी तरीके से कोई भी किसी भी तरह का उत्पीड़न कर रहे हैं, तो उससे उन्हें हम नागरिकता दे देंगे भारत के अंदर। उससे क्या होगा, जो जैसे मान लो पाकिस्तान, अफगानिस्तान या बांग्लादेश के अंदर जो बुरी तरीके से रह रहे हैं, उन्हें भारत के अंदर नागरिकता मिल जाएगी। और इसके जरिए उन्होंने, उनका कहना है कि इस्लाम को बदनाम किया जा रहा है, यानी इन तीन देशों की वजह से इस्लाम का की बदनामी हो रही, क्योंकि और देशों में भी गैर मुस्लिम रह रहे हैं लेकिन उन्हें किसी भी तरीके का प्रताड़ित नहीं किया जा रहा है। तो इससे क्या होगा, दुनिया में इस्लाम की छवि और ज़्यादा मजबूत होगी, ऐसा जो गृह मंत्रालय उनके बयान में लिखा गया है। दोस्तों, गृह मंत्रालय ने अपने बयान में ये भी कहा कि इस्लाम की जिस तरीके की छवि है, इस्लाम को जैसे शांति का मजहब कहा गया है कि किसी को दुख पहुंचाना नहीं है, तो इन तीन देशों की वजह से क्या हो रहा है, इस्लाम की छवि खराब हो रही है। लेकिन अब जब ये बिल आ जाएगा तो जो वहाँ के जो माइनॉरिटी लोग हैं उन्हें एक स्वतंत्रता मिल जाएगी, खुले मतलब प्रताड़ित होने से बच जाएंगे, उन्हें नागरिकता का एक ऑप्शन मिल जाएगा, तो इस्लाम की छवि बरकरार हो जाएगी। तो ये पॉइंट भी आपका क्लियर हो गया होगा। अगला पॉइंट है, क्या मुसलमानों के लिए भारतीय नागरिकता प्राप्त करने पर कोई रोक है? सबसे ज़्यादा बड़ा क्वेश्चन यही आता है। मान लो अफगानिस्तान, पाकिस्तान और बांग्लादेश, यहाँ पर कोई मुसलमान रह रहा और उसे क्या चाह रहा है, वो चाह रहा है कि इंडिया के अंदर नागरिकता लेना चाह रहा है, क्योंकि इस बिल में, इस बिल में जो बिल आया है इसमें तो केवल हिंदुओं को, हिंदू मुस्लिम, सॉरी मुस्लिम को छोड़कर और जो जितने भी माइनॉरिटी लोग हैं उन्हें नागरिकता मिल रही है। क्या मुस्लिम अगर नागरिकता भारत में के अंदर लेना चाहे, दुनिया का, दुनिया के किसी भी देश में मुस्लिम रह रहा है और वो इंडिया में नागरिकता लेना चाह रहा है, तो वो कैसे ले सकता है, क्या ले पाएगा या नहीं? इस बिल में इस तरीके का कोई प्रावधान नहीं है कि मुसलमान को नागरिकता भारत की मिलेगी। लेकिन उन्होंने बताया है कि जो धारा छः, धारा छः के तहत सारी कंडीशन अगर पूरी कोई मुसलमान कर लेता है तो भारत की नागरिकता ले सकता है, चाहे वो बांग्लादेश का हो, अफगानिस्तान का हो, पाकिस्तान का हो या फिर और अन्य जो दुनिया में जितने भी मुस्लिम कंट्री हैं तो उनका भी क्या कर सकता है, नागरिकता ले सकता है। ये पूरी तरीके से उन्होंने क्लियर कर दिया है। लेकिन सी डबल ए इसके तहत मुसलमानों को कोई भी नागरिकता नहीं मिलने वाली। नए मुस्लिम जो और देशों के हैं तो उन्हें नागरिकता इसके तहत नहीं मिलेगी। इसमें सीधा सच्चा बिल ये, बिना किसी दस्तावेज के, दस्तावेज के, बिना किसी डॉक्यूमेंट्स के जो लोग भारत के अंदर नागरिकता लेना चाह रहे हैं गैर मुस्लिम लोग, तो उन्हें नागरिकता आराम से मिल सकती है इन तीन देशों में, बांग्लादेश, अफगानिस्तान और पाकिस्तान। तो सारा पॉइंट उन्होंने अपने गृह मंत्रालय ने अपने ये कह सकते हैं अपनी रिपोर्ट में जो अपने गाइडलाइंस में बता दिया है। अब पूरी तरीके से उन्होंने क्लियर करने की कोशिश की है और उन्होंने पूरी तरीके से इस बात को कह दिया है कि किसी भी मुसलमान भाई को डरने की ज़रूरत नहीं है। इसे सब बहुत सारे लोग एनआरसी से जोड़कर देख रहे हैं, तो ऐसा इसमें कुछ भी नहीं है। ना ही किसी जो कह सकते हैं, ना ही अवैध प्रवासी को इसमें भगाने वाले हैं। जो मुस्लिम अवैध प्रवासी भारत में रह रहे हैं तो उन्हें भी इस देश से नहीं निकाला जाएगा इस कानून के तहत। तो उम्मीद है जानकारी पसंद आई होगी, तो वीडियो को लाइक ज़रूर करेंगे। इसी तरह की जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।